हेलो दोस्तों, आप सबकी डिमांड पे हम टॉप 50 क्वेश्चन लाए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि क्वेश्चन का पैटर्न बदल रहा है तो हमने भी जो है नए टाइप के क्वेश्चन बनाए हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भारत के साथ इनमें से कौन यूएन का अस्थायी सदस्य दो साल के लिए नहीं चुना गया? One Ireland, two Mexico, three Norway, four Djibouti. Question number two, Bharat हाल ही में इंडियन ओशियन कमीशन का ऑब्जर्वर देश बना है। आपको बताना है इसमें पांच जो है परमानेंट सदस्य हैं, तो आपको बताना है इसमें से कौन आईओसी का परमानेंट सदस्य नहीं है। आपके ऑप्शन है one Maldives, two Mauritius, three Madagascar, four Comoros. दोस्तों, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन की जो प्रकृति है वो चेंज हो रही है, तो आपको चीजों को डिटेल में समझना होगा, उसके विभिन्न पहलू को जानना होगा। केवल ये नहीं जानना हो कि भारत जो है वो कौन सी बार यूएन का सदस्य बना, अस्थायी सदस्य, आठवीं बार। आपको ये भी जानना पड़ेगा कि भारत के साथ और कौन-कौन से देश बने हैं अस्थायी सदस्य, साथ ही साथ भारत को जो है कितना स्कोर मिला। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत के बाहर स्थापित योग विश्वविद्यालय कहां पे है, बना है? आपके ऑप्शन है first Chicago, second Los Angeles, third New York या fourth London. Question number four, global innovation index यानी कि वैश्विक नवाचार सूचकांक में भारत का स्थान कितना रहा? First 45, second 48, third 49 या फोर्थ 50। क्वेश्चन नंबर फाइव, तेरहवें दक्षिण एशियन गेम्स में भारत की पदक तालिका में पोजीशन क्या रही? तो देखिए इसमें आपको हमने आपको दिया है कितना गोल्ड, कितना सिल्वर और कितना ब्रॉन्ज, तो आपको चूज करना है क्योंकि एक ऐसा ही सवाल जो है BPSC पहले पूछ चुका है। BPSC को जो है दोस्तों नंबर से बहुत बड़ा प्यार है, तो आपको जो है डिटेल में चीजों को देखना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रिपोर्ट आई है, इसमें आपको बताना है कि किस शहर को एक से दस लाख तक आबादी वाले सबसे स्वच्छ शहर में पहला स्थान मिला है। पहला ऑप्शन आपका सूरत, दूसरा आपका इंदौर, तीसरा आपका मैसूर और चौथा Ambikapur. Question number seven, F R B M two के अंतर्गत राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट को कितना परसेंट करना है 2023 तक घटाकर? एन के सिंह इसके हेड थे। आपके ऑप्शन है first three percent, second two point five percent, third two percent या fourth three point five percent. Question number eight, भारत ने कोविड के दौरान जो है भारतीय जो फंसे थे विदेश में उनको लाने के लिए जो है वंदे भारत तो फ्लाइट वाला स्कीम चलाया था, लेकिन ऑपरेशन समुद्र सेतु जो है वो पानी के जहाज से भारतीयों को बाहर से यहाँ पे भारत लाने के लिए ये प्रोग्राम चलाया गया। तो आपको बताना है कि उसमें से कौन देश शामिल नहीं है। ऑपरेशन समुद्र सेतु के जरिए जो है तीन देश से जो है भारतीयों को विदेश से भारत वापस बुलाया गया है। और हवाई जहाज वाला कौन सा है? वंदे भारत। तो ऑपरेशन समुद्र सेतु में मात्र तीन देश ही शामिल हैं, आपको बताना है उसमें से कौन नहीं है। आपके ऑप्शन है ईरान, मालदीव, श्रीलंका और मॉरिशस। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस संशोधन यानी कि अमेंडमेंट से national commission for backward class यानी कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा मिला है? आपके ऑप्शन है एक सौ तीनवां, एक सौ चौथवां, एक सौ एकवां, एक सौ दोवां। क्वेश्चन नंबर टेन, करीब आठ हजार साल पुराना मोती कहां मिला है? दुनिया का सबसे प्राचीन मोती, ये पिछले साल का न्यूज है ये। इजिप्ट, यूएई, इराक या जापान। क्वेश्चन नंबर इलेवन, फेनी नदी समझौता हुआ है भारत और बांग्लादेश के बीच में, आपको बताना है कि किस राज्य को बेनिफिट सबसे ज्यादा होगा। आपके ऑप्शन है मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा। दोस्तों मैंने जैसे बताया कि अब क्वेश्चन के जो पैटर्न है उनमें बदलाव आ रहा है, तो आपको चीजों को डिटेल में जानना जरूरी है। तो जो फेनी नदी समझौता है ये किन दो देश के बीच में हुआ है? भारत और बांग्लादेश के बीच में। Question number twelve, NIRF India ranking 2020 के अनुसार कौन सी संस्था है जो समग्र रैंकिंग में दूसरे पोजीशन पे है? देखिए दोस्तों, नॉर्मली हम लोग पहला पोजीशन तो देखते हैं, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि रैंक टू पूछ ले। तो आपके ऑप्शन है IIT Delhi, Indian Institute of Science, Indian Institute of Bombay और या IIT Madras. Question number thirteen, जून 2020 में दोस्तों बहुत important periodic labour force survey report जो है पब्लिश किया गया है, आप इसके डाटा जरूर से देखिए। इसमें बेरोजगारी दर जो है वो कितना बताया गया है। पिछले साल तो इसने रिकॉर्ड तोड़ दिया था 45 साल का, क्योंकि 6.1% था। तो इस साल आपको बताना है कि मतलब ये जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई है 2018-19 वाली, तो उसमें कितना बेरोजगारी दर है। आपके ऑप्शन है 5.8%, 5.9%, 6% या 6.1%। क्वेश्चन नंबर 14, मेक इन इंडिया के तहत इजरायली असॉल्ट राइफल अरद और कार्मेल कहां बनाई जाएगी? आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, गुजरात, एमपी और तमिलनाडु।
Question number 15, climate change performance index में पहली बार भारत जो है अंदर 10 में आया है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत जो है नौवें पायदान पर है। आपको बताना है कि भारत का स्कोर क्या रहा। पिछले बार BPSC में यह पूछा गया था कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का स्कोर कितना रहा। नॉर्मली हम लोग रैंकिंग देखते हैं दोस्तों, इसलिए मैं बार बार आपसे अपील कर रहा हूं कि आप जो है स्कोर भी जरूर जानिए। क्वेश्चन नंबर 16, कौन सा देश है जो 2020 में ओपेक से बाहर हो गया? आपके ऑप्शन है A Ecuador, B Qatar, third Venezuela और फोर्थ ईरान। ओपेक जो है ये बहुत महत्वपूर्ण संगठन है और ये मतलब विश्व का लगभग 50% जो है पेट्रोलियम और नेचुरल गैस जो है प्रोड्यूस करता है। क्वेश्चन नंबर 17, WHO ने जुलाई 2020 में किन दो देशों को खसरा और रुबेला मुक्त घोषित किया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नेपाल और भूटान, सेकंड श्रीलंका और मालदीव, थर्ड श्रीलंका और भूटान और फोर्थ नेपाल और श्रीलंका। क्वेश्चन नंबर 18, पहला मानवता के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार गुलबेकियन पुरस्कार 2020 किसको प्रदान किया गया? आपके ऑप्शन है first Malala Yousafzai, second Greta Thunberg, third Rebecca Gyumi या fourth Amartya Sen. Question number 19, disaster infrastructure के लिए भारत के सहयोग से जो है सीडीआरआई का गठन किया गया है। आपको बताना है कि भारत के साथ कौन को चेयर शेयर करेगा। आपके ऑप्शन है फर्स्ट यूएसए, यूके, जापान या ब्राजील। क्वेश्चन नंबर 20, 107वां इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो बैठक है वो कहां पे संपन्न हुआ? आपके ऑप्शन है नई दिल्ली, चेन्नई, बेंगलुरु और कोलकाता। साथ ही साथ आप जरूर से थीम भी देखिए कि इसका थीम क्या था। क्वेश्चन नंबर 21, ऑपरेशन संकल्प भारतीय नेवी से संबंधित है कि मतलब पर्टिकुलर रास्ते से जो है भारत के जो जहाज है वो सेफली पास कर जाए, तो कौन सा वो रास्ता है? Malacca Strait, Strait of Hormuz, Suez Canal या Panama Canal. Question number 22, hop on my adventures on boats, trains and plane किसके द्वारा लिखी गई? आपके ऑप्शन है A Ruskin Bond, B Rakesh Anand Bakshi, C Uma Maheshwari, D Sushma Swaraj. Question number 23, हाल ही में मुस्तफा अल कादमी किस देश के प्रधानमंत्री बने? आपके ऑप्शन है A Iraq, B Iran, C Saudi Arab या D Israel.
तो चलिए एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। भारत के साथ इनमें से कौन सा देश जो है वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का अस्थायी सदस्य नहीं बना? भारत जो है दोस्तों आठवीं बार यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का अस्थायी सदस्य बना है। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं, पाँच परमानेंट मेंबर होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। तो आपके ऑप्शन है Ireland, Mexico, Norway, Djibouti. Question number two, Bharat हाल ही में इंडियन ओशन कमीशन का ऑब्जर्वर देश बना है। इंडियन ओशन कमीशन में पाँच परमानेंट सदस्य हैं, आपको बताना है इनमें से कौन आईओसी का सदस्य नहीं है। पहला ऑप्शन मालदीव, दूसरा मॉरिशस, तीसरा मेडागास्कर, चौथा कॉमरोज। तीसरा ऑप्शन भारत के बाहर जो है कहाँ योगा यूनिवर्सिटी बनी है, आपके ऑप्शन है शिकागो, लॉस एंजलिस, न्यूयॉर्क या London. Question number four, global innovation index यानी कि वैश्विक नवाचार सूचकांक में भारत का पोजीशन क्या रहा? 45, 48, 49, 50। क्वेश्चन नंबर फाइव, तेरहवें साउथ एशियन गेम्स में भारत का जो है पदक तालिका में क्या स्थान रहा? आपको टॉप स्थान रहा, आपको बताना कितना गोल्ड, कितना सिल्वर और कितना ब्रॉन्ज। क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रिपोर्ट के अनुसार किस शहर को जो है वो एक से दस लाख तक आबादी वाले शहर में पहला स्थान मिला? आपके ऑप्शन है सूरत, इंदौर, मैसूर और Ambikapur. Question number seven, FRBM two के अंतर्गत राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट जो है वो 2023 तक कितना परसेंट रहने की अनुमान है? तीन परसेंट, दो पॉइंट फाइव परसेंट, दो परसेंट या तीन पॉइंट पांच percent. Question number eight, operation Samudra Setu के अंतर्गत कोविड के दौरान जो है तीन देश से जो है भारतीयों को अपने कंट्री वापस लाया गया। आपको बताना इसमें से कौन सा देश वो नहीं है? ईरान, मालदीव, श्रीलंका और मॉरिशस। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस संशोधन से national commission for backward class को संवैधानिक दर्जा मिला है? 103, 104, 101, 102। क्वेश्चन नंबर 10, करीब 8000 साल पुराना यानी दुनिया का सबसे प्राचीन जो मोती है वो कहां मिला है? आपके ऑप्शन है इजिप्ट, यूएई, इराक और जापान। क्वेश्चन नंबर 11, फेनी नदी के समझौते से किस राज्य का फायदा होगा? फेनी नदी समझौता जो है भारत और बांग्लादेश के बीच में हुआ है। तो अगर आप मैप को ध्यान में रखेंगे दोस्तों तो ये क्वेश्चन जो है आपके लिए केकवाक हो जाएगा। आपके ऑप्शन है मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और Tripura. Question number 12, NIRF Indian ranking 2020 के अनुसार कौन सी संस्था समग्र रैंकिंग में रैंक टू बनी है? IIT Delhi, Indian Institute of Science, IIT Bombay, IIT Madras. ध्यान रहे एक और रैंकिंग जारी हुई है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्यूएस रैंकिंग, उसमें जो है एमआईटी अमेरिका के जो संस्थान है वो टॉप पे है और भारत की आईआईटी बॉम्बे जो है वो टॉप पे है।
Question number thirteen, PLFS survey report आपको जरूर से देखना है, ये जो जून 2020 में आई है, periodic labour force survey report. इसमें आपको बताना है कि 2018-19 में बेरोजगारी दर कितनी रही, 5.8%, 5.9%, 6% या 6.1%। Question number 14, make in India के तहत इजरायली असॉल्ट राइफल अरद और कार्मेल कहां बनाई जाएगी? आपके ऑप्शन है महाराष्ट्र, गुजरात, एमपी, तमिलनाडु। ये क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि जो असॉल्ट राइफल है अरद और कार्मेल किस देश की है? इजराइल की है। क्वेश्चन नंबर 15, पहली बार भारत जो है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में अंडर 10 आया है, नौवें पोजीशन पे है। आपको बताना है कि इसका स्कोर कितना है। ठीक है, क्वेश्चन में जो है नयापन आ रहा है तो केवल रैंकिंग जानने से काम नहीं चलेगा, आपको स्कोर जानना ही जानना है। क्वेश्चन नंबर 16, वो कौन सा देश है जो 2020 में ओपेक से बाहर हो गया? Ecuador, Qatar, Venezuela, Iran. Question number 17, WHO World Health Organization ने जुलाई 2020 में किन दो देशों को खसरा और रूबेला मुक्त घोषित किया? नेपाल भूटान, श्रीलंका मालदीव, श्रीलंका भूटान या नेपाल श्रीलंका। क्वेश्चन नंबर 18, पहला मानवता के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार गुलबेंकियन पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? Malala Yousafzai, Greta Thunberg, Rebecca Gyumi या अमर्त्य सेन। क्वेश्चन नंबर 19, सीडीआरआई का फर्स्ट को चेयर किसको बनाया गया है? यूएसए, यूके, जापान और ब्राजील। क्वेश्चन नंबर 20, 107वें इंडियन नेशनल कांग्रेस की बैठक कहां पे संपन्न हुई थी? New Delhi, Chennai, Bengaluru, Kolkata. Question number 21, operation Sankalp भारतीय नेवी का है ये प्रोजेक्ट, तो किस रास्ते से जो है सेफली जो है इंडियन नेवी को निकालने के लिए ये है? Malacca Strait, Strait of Hormuz, Suez Canal या Panama Canal. Question number 22, Hop On My Adventures on Boats Trains and Planes किसके द्वारा लिखी गई है? Ruskin Bond, Rakesh Anand Bakshi, Uma Maheshwari, Sushma Swaraj. Question number 23, हाल ही में मुस्तफा अल कादमी किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? इराक, ईरान, सऊदी अरेबिया या इजरायल। क्वेश्चन नंबर 24, भारत ने किस देश के साथ MLSA mutual logistic support agreement संपन्न किया है? USA, UK, Russia, Iran. Question number 25, again जैसे कि हमने बताया कि पीएलएफएस रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें आपको अनएम्प्लॉयमेंट का data, labour force participation rate का डेटा, महिलाओं का डेटा, ये सब आपको जानना ही जानना है। साथ ही साथ ये भी सामने आया है कि जो शहर है वहां पे बेरोजगारी ज्यादा है 7.7%, और जो ग्रामीण है वहां पे बेरोजगारी कम है 5%। तो ये सब आपको देखना है दोस्तों।
तो इस रिपोर्ट के अनुसार श्रम बल की भागीदारी यानी कि लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट दर कितनी रही? 36.9 परसेंट, thirty seven point five percent, thirty eight point two percent या 39.1 परसेंट। क्वेश्चन दोस्तों अब नए नए टाइप के पूछे जाएंगे, इनोवेशन होगा क्वेश्चन में भी। क्वेश्चन नंबर 26, 2019-20 में राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट कितना रहा? 4.6 परसेंट, three point eight percent, three point three percent या 3.6 परसेंट। जो राजकोषीय घाटा है दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है और अक्सर इसको एग्जाम में पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 27, भारत जो है उसकी विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो 500 बिलियन डॉलर को पार कर गई, तो अब भारत का स्थान जो है वो कितना हो गया है? आपके ऑप्शन है सिक्स्थ, फिफ्थ, फोर्थ या थर्ड। क्वेश्चन नंबर 28, कोविड के चलते बहुत से लोगों को जो है अपने गांव वापस लौटना पड़ा और भारत सरकार ने उनके रोजगार के लिए गरीब कल्याण रोजगार अभियान चलाया 6 स्टेट्स में। तो आपको बताना है कि 6 स्टेट्स के कितने जिलों के लिए यह प्रोग्राम चलाया गया, 114, 115, 116 या 117। स्टेट्स याद रखिए, 6 राज्यों के लिए स्कीम चलाई गई जहां से सबसे ज्यादा लोग बाहर काम करने को जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन, भारत ने किस हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन को पूरी तरह खत्म कर दिया है? आपके ऑप्शन है ए 141 ए को, 141 बी को, 141 सी को या 141 डी को। Question number 30, IPCC intergovernmental panel on climate change यानी कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल जो कि अपना रिपोर्ट जो है यूएनएफ ट्रिपल सी को सौंपती है, क्लाइमेट चेंज से संबंधित रिपोर्ट। तो इसका गठन जो है वो किसके द्वारा किया गया था? आईयूसीएन प्लस यूएनईपी के द्वारा, डब्ल्यूएमओ और यूएनईपी के द्वारा, डब्ल्यूडब्ल्यूएफ और यूएनईपी के द्वारा या आईयूसीएन और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ के द्वारा। दोस्तों अभी जो है एक नया पैटर्न देखने को मिल रहा है कि पर्यावरण से जो है बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपको पर्यावरण से जो है अच्छी तैयारी करनी बहुत जरूरी है। ट्रैफिक मतलब the wild life trade monitoring work जिसका काम है मतलब इलीगल जो है जानवरों की जो ट्रेडिंग है उसको रोकना, तो ये जो है किसका ज्वाइंट प्रोजेक्ट है? आईयूसीएन यूएनईपी का, डब्ल्यूएमओ यूएनईपी का, डब्ल्यूडब्ल्यूएफ यूएनईपी का या आईयूसीएन और डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का। सेंदाई फ्रेमवर्क का संबंध किससे है? A climate change, B disaster management, C global warming या डी सस्टेनेबल डेवलपमेंट। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है।
Question number 33, Colombo declaration 2019 का टारगेट किस वेस्ट को 2030 तक हाफ करना है? Nitrogen waste, sulphur waste, chlorine waste या ओजोन वेस्ट? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 34, वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचकांक ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स, ये रिपोर्ट पहली बार जारी की गई है। आपको बताना है कि इस रिपोर्ट को किसने पब्लिश किया है, आईएलओ ने, डब्ल्यूएचओ ने, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने या यूएनडीपी ने। Question number 35, biodiversity day, जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर 36, वो कौन सी पवन है जो कि इटली में ब्लड रेन यानी कि खून की बारिश करवाने के लिए फेमस है? एक्चुअली खून की बारिश नहीं होती, जो बालू होता है ना वो रेड कलर का वहां पे मतलब गिरता है बरसात के दौरान। क्वेश्चन नंबर 37, किस विंड को डॉक्टर विंड के नाम से जानते हैं? क्योंकि उस विंड के बहने से उस पर्टिकुलर एरिया में जो है काफी राहत महसूस होती है। क्वेश्चन नंबर 38, हाल ही में किस ज्वालामुखी को विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी डिक्लेयर किया गया है? क्वेश्चन नंबर 39, सोलर सिस्टम की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर 40, सबसे ज्यादा उपग्रह किस प्लेनेट के हैं? दोस्तों इसमें भी बदलाव आया है। क्वेश्चन नंबर 41, सूर्य का जो डायमीटर है वो पृथ्वी के डायमीटर से कितना गुना ज्यादा है? क्वेश्चन नंबर 42, किस देश ने अपने पहले सैन्य उपग्रह अनासिस 2 का प्रक्षेपण किया है? Question number 43, energy transition index यानी कि ऊर्जा पारगमन सूचकांक, आपको तो पहले ये जानना है कि कौन सी संस्था इसको पब्लिश करती है, इसमें भारत का स्थान क्या है और किस देश ने इसमें टॉप किया है। क्वेश्चन नंबर 44, कैप 3 यानी कि काकरापारा एटॉमिक पावर प्लांट, उसका जो थर्ड यूनिट है वो क्रिटिकल हो गया है। आपको बताना है कि ये जो है काकरापारा, अ, परमाणु पावर प्लांट जो है ये कहां पे है। Question number 45, Newfoundland coast के पास कौन से दो करंट मिलते हैं और बहुत बड़े फिशिंग ग्राउंड का वहां पे निर्माण होता है? क्वेश्चन नंबर 46, पृथ्वी की आयु लगभग कितनी है? यह एनसीईआरटी में पूछा गया है और यह भी पूछा जाता है कि पृथ्वी पे जो जिंदगी है, जीवन जो है, वो कब स्टार्ट हुआ। क्वेश्चन नंबर 47, विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर किसको डिक्लेयर किया गया है 2020 में? क्वेश्चन नंबर 48, एजेंडा 2063 का संबंध किस कॉन्टिनेंट के विकास से है? तो ये तो आप समझ ही गए होंगे, अफ्रीका के।
डैप एक्सपो 2020 का आयोजन कहां किया गया 2020 में? और क्वेश्चन नंबर 50 का आंसर तो हमने आपको दे दिया है। प्रेस फ्रीडम का एक अवार्ड है यूनेस्को गिलमो कैनो अवार्ड, ये दिया गया है जिनेथ बेडोए लीमा को। फिर आर्किटेक्चर का बहुत फेमस अवार्ड है प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज, ये दो लोगों को दिया गया है, योवन फेरेल एंड सैली मैकनमारा, यानी फेरन और एफएन, एफएम रेडियो होता है ना, वैसे आप याद रखिए एफएम जो है प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज मिला है। और लीमा को जो है UNESCO Guillermo Cano world press freedom award मिला है। टाइलर प्राइज, जिसको कि इन्वायरमेंट का नोबेल प्राइज के समान मानते हैं, पवन सुखदेव और ग्रेचेन डेली को मिला है। बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 मिला है रतन लाल को। ये इंडो यूएस साइंटिस्ट हैं जिन्होंने सॉइल की जो क्वालिटी है वो बढ़ाने में और फसल की मतलब जो फर्टिलिटी है उसको बढ़ाने में काफी अहम भूमिका निभाई है। इंटरनेशनल बुकर प्राइज, जिसको हम मैन बुकर प्राइज के नाम से भी जानते थे, ये मिला है मैरिक लुकास रीजनेवेल्ड को। उनके किताब कौन से है? The discomfort of यूनिंग। ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस किताब को इंटरनेशनल बुकर प्राइज मिला है, तो द डिस्कम्फर्ट ऑफ यूनिंग। फिर से देख लीजिए, UNESCO Guillermo Cano world press freedom award, तो ये मिला है जिनेथ बेडोई लीमा को। प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज 2020 मिला है योवन फेरेल और सैली मैकनमारा को, यानी फेरेल और मैकनमारा याद रखिए। टाइलर प्राइज 2020 ये मिला है पवन सुखदेव और ग्रेचेन डेली को। वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 ये मिला है रतन लाल को, इंडो यूएस साइंटिस्ट हैं ये। अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज जो है ये मिला है मैरिके लुकास रीजनवेल्ड को, द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग के लिए। तो चलिए एक बार फिर से क्वेश्चंस को देख ले। क्वेश्चन नंबर 24, भारत ने किस देश के साथ म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट यानी कि एमएलएसए संपन्न किया? आपके ऑप्शन है USA, UK, Russia, Iran. Question number 25, PLFS की जो नवीनतम रिपोर्ट आई है 2020 में, वो 2018-19 की है। इसके अनुसार जो है श्रम बल की भागीदारी दर यानी कि लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट भारत में कितनी रही? 36.9%, 37.5%, 38.2% या 39.1%। क्वेश्चन नंबर 26, 2019-20 में राजकोषीय घाटा कितना रहा? 4.6%, 3.8%, 3.3% या 3.6%। क्वेश्चन नंबर 27, 2020 में भारत का जो फॉरेक्स है वो 500 बिलियन डॉलर क्रॉस कर गया। आपको बताना है कि अब भारत का स्थान क्या हो गया है, छठा पोजीशन, पांचवा पोजीशन, चौथा पोजीशन या तीसरा पोजीशन, अकॉर्डिंग टू फॉरेक्स, विदेशी मुद्रा भंडार के अनुसार।
क्वेश्चन नंबर 28, गरीब कल्याण रोजगार अभियान कितने जिलों के लिए चलाया गया? तो दोस्तों कोविड के दौरान जो है सारी फैक्ट्रीज और कामकाज जो है वो ठप पड़ गया कृषि को छोड़ के, तो बहुत से जो लोग हैं वो शहर से जो है गांव की तरफ वापस लौट आए, तो उन लोगों को रोजगार प्रोवाइड कराने के लिए सरकार ने गरीब कल्याण रोजगार अभियान चलाया छह राज्यों के लिए। आपको बताना है कितने जिलों के लिए चला है, 114, 115, 116, 117। भारत ने किस एचसीएफसी को पूरी तरह खत्म कर दिया है? 141A, 141B, 141C या 141D। क्वेश्चन नंबर 30, आईपीसीसी जलवायु परिवर्तन पे अंतर सरकारी पैनल जो है इसका गठन जो है किनके द्वारा किया गया था 1988 में? आईयूसीएन यूएनईपी के द्वारा, डब्ल्यूएमओ यूएनईपी के द्वारा, डब्ल्यूडब्ल्यूएफ यूएनईपी के द्वारा या आईयूसीएन डब्ल्यूडब्ल्यूएफ के द्वारा। ट्रैफिक जिसका काम है जानवरों की जो इलीगल ट्रेडिंग है उसको रोकना, तो ये किनका ज्वाइंट प्रोजेक्ट है? आईयूसीएन यूएनईपी का, डब्ल्यूएमओ यूएनईपी का, डब्ल्यूडब्ल्यूएफ यूएनईपी का और आईयूसीएन डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का। दोस्तों एनवायरमेंट संबंधित क्वेश्चंस अब ज्यादा पूछे जा रहे हैं, इसलिए आपको ये सब क्वेश्चंस जानने ही जानने हैं। क्वेश्चन नंबर 32, सेंडाई फ्रेमवर्क का संबंध जो है वो किससे संबंधित है? Climate change, disaster management, global warming या sustainable development. Question number 33, Colombo declaration 2019 का टारगेट किस वेस्ट को 2030 तक हाफ करना है? नाइट्रोजन को, सल्फर, क्लोरीन या ओजोन। क्वेश्चन नंबर 34, पहली बार ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स यानी कि वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचकांक पब्लिश की गई है 2020 में। आपको बताना है किस संस्था के द्वारा यह पब्लिश की गई है, आईएलओ, WHO, WEF या UNDP. Question number 35, biodiversity day कब मनाया जाता है? जैव विविधता दिवस। क्वेश्चन नंबर 36, कौन सी पवन है जो कि इटली में ब्लड रेन करवाती है? क्वेश्चन नंबर 37, किस विंड को डॉक्टर विंड के नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 38, विश्व का सबसे बड़ा ज्वालामुखी किसको डिक्लेयर किया गया है? क्वेश्चन नंबर 39, सोलर सिस्टम की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर 40, सबसे ज्यादा उपग्रह यानी कि सैटेलाइट किस प्लेनेट के हैं? क्वेश्चन नंबर 41, सूर्य का डायमीटर जो है पृथ्वी के डायमीटर से कितना गुना ज्यादा है? क्वेश्चन नंबर 42, किस देश ने अपने सैन्य उपग्रह सैटेलाइट अनासिस 2 का प्रक्षेपण किया है? Question number 43, energy transition index ऊर्जा पारगमन सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कौन सा है? साथ ही साथ आपको यह भी जानना है कि वो, वो कौन सी संस्था है जो इसको पब्लिश करती है। उसके बाद काकरापार एटॉमिक पावर प्लांट, उसका जो थर्ड है यूनिट वो क्रिटि-, मतलब क्रिटिकल हो गया, क्रांतिकता, क्रांतिकता प्राप्त किया है, तो ये आपको बताना है कहाँ स्थित है।
Question number 45, Newfoundland coast के पास कौन से दो करंट मिलते हैं? क्वेश्चन नंबर 46, पृथ्वी का उम्र, पृथ्वी की जो आयु है वो लगभग कितनी है, ये भी बताना आपको कि या पृथ्वी पे जो जिंदगी है वो कितने वर्ष पहले आई थी। क्वेश्चन नंबर 47, विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर किसको डिक्लेयर किया गया है? क्वेश्चन नंबर 48, एजेंडा 2063 का संबंध किस कॉन्टिनेंट के विकास से है? अफ्रीका। डेफ एक्सपो 2020 का आयोजन कहाँ हुआ? भारत में। और क्वेश्चन नंबर 50 तो हमने आपको बता ही दिया, UNESCO Guillermo Cano world press freedom award 2020 किसको मिला है? जीनेत बिदोया लीमा को।